हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मज़ेदार गणित की पहेली में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की पहेली दोस्तों, घड़ी के दो रेखाओं की सहायता से तीन हिस्सों में विभाजित करें कि तीनों हिस्से में संख्या का योग बराबर हो, तो बताओ कैसे। पहेली वापस रिपीट कर रहा हूँ दोस्तों, घड़ी की दो रेखाओं की जो दो रेखाएं होती है उनकी सहायता से तीन हिस्सों में विभाजित करें तो घड़ी के जो तीनों हिस्सों की जो संख्याओं का योग है वो बराबर हो, तो बताओ कैसे। पहेली का आंसर देना दोस्तों। Your time start now. One two three four five. दोस्तों आंसर दे दिया होगा दोस्तों। दोस्तों इस पहेली का आंसर दोस्तों, घड़ी को सभी संख्याओं का योग 78 होता है दोस्तों। One plus two plus three plus ऐसे करते हुए दोस्तों बारह तक दोस्तों जोड़ेंगे दोस्तों तो 78 इसका योग आएगा दोस्तों। तो दोस्तों 78 डिवाइडेड बाई थ्री, क्योंकि हमें तीन बराबर भागों में बांटना है दोस्तों, तो प्रत्येक का अंक कितना होना चाहिए दोस्तों, 26 होना चाहिए। तो दोस्तों 26 तो उनकी संख्याओं का योग मिलान होगा, उनको 26 देगा दोस्तों। तो तीन संख्याएं में विभाजित करेंगे दोस्तों, ग्यारह बारह एक दो में, दस नौ तीन चार में और आठ सात छः पाँच में। तो इस प्रकार से दोस्तों तीन भाग हो जाएंगे दोस्तों उस घड़ी के दो की सहायता से दोस्तों, और वह बिल्कुल सही बताएंगे दोस्तों उनकी संख्याओं का योग दोस्तों। तो दोस्तों इसकी जो मतलब है दोस्तों, आप प्रथम रेखा को ग्यारह के नीचे से दो के नीचे तक खींचेंगे और दूसरी रेखा आठ के ऊपर से चार के नीचे तक खींचेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों बराबर तीन हिस्से हो जाएंगे दोस्तों। अगर दोस्तों पहेली पसंद आई दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए दोस्तों, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कीजिए दोस्तों।